हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माइ चैनल, माइ डिवाइन व्लॉग कैसे हैं आप सभी? I hope आप लोग बहुत अच्छी होंगे, मैं भी बहुत अच्छी हूँ आप लोग अभी स्क्रीन पे देख रहे हैं पान का पत्ता यह है पान के लिव्स, जो आज मैं आपको पताऊंगी कैसे आप घर पे पौधे को लगा सकते हैं इससे पहले आप मेरे चैनल पे न्यू हैं, तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए, लाइक और शेर कीजिए और बिल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे मेरी न्यू वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुँच जाए आप सभी जानते हैं, कि हम लोग के घरों में जब पूजा पाट होती है, तो पान के पत्तों का सबसे ज़्यादा महत्व है पान के पत्तों का, पान के डंठल का, मेडिशनल यूज भी बहुत होता है तो चलिए, आज मैं आपको बताऊंगी, कि आप लोग अपने घरों में कैसे पान के पौधे उगा सकते हैं ये है पान के बेल, जो मैं अपनी दादे घर से लाए हूँ, और ये पान के बेल बहुत बड़े बड़े थे, क्योंकि ये जमीन में लगे हुए थे ये पान के बेलो को आप मैं छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लूँगी पर ध्यान रहे इस बेलो में आपको नोट्स चरूर होने चाहिए इसी नोट्स से हम लोग के रूट्स तयार होंगे ये देखिए आप लोग अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं कि इसमें नोट्स आये उन्हें आप हटा लेजिए जिससे आपके रूट्स को ग्रो करने में आसानी होगे इसके लिए कोई भी नॉर्मल मिट्टी आप यूज़ कर सकते हैं बड़ ध्यान रहे आप इसे लगा रहे हो तो शाम की टाइम हो मैं सिर्फ ये पान के बेलो के लिए ही नहीं कह रही प्लांट्स को स्वाइल एंड वाटर के साथ फ्रेंशिप करने के लिए अच्छा टाइम मिल जाता है अब इसमें मैंने पानी डाल दिया है और अब ये रेडी है अब इसे जादे संलाइट की जरुरत नहीं है इसलिए हम लोग डारिक संलाइट में से नहीं रखेंगों मैं मैंने एक और पॉट को रेडी किया है जिसमें मैं पान के बेलो को प्लांट करूंगी अशनो करूंगी कर दो